भलो दोस्तों कैसे हैं आश وर मिद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। जैसे के दोस्तों आप लोग जानते हैं कि हम एदेशभीदे समंदित बारे में बताते रहे तक्तुर आज तो मैं बात करने वाला हूं कुबेद के बारे में। कुवेद एक ऐसा कंट्री है जहां पर दोस्तों आप जाकर खुब जारा पैसा कमा सकते हैं कुवेद में हमें कैसे जाना चाहिए कौन सा काम सिख कर जाना चाहिए किस काम में जादे पैसा है आज मैं इसी टॉपिक पे आज आपको बताने में बताऊंगा कि कुवेद के एक द है दोस्तो चुबेद में जैसे के काम कोई भी काम ऐसी का काम वाइल के का का स्पनसेलेग् GRANT गाट्स बना अचक्ते हैं उसके बाहाद चपराशी घराल बना सकते हैं मुल्सी घराशी मतलब जो भी जिस भी डिगरी के आप जॉब पाना चाहते हैं कुबेद में हर प्रकार की जॉब अलिवेल होता है अब हमें जाना कैसे चाहिए ये भी हम बताएंगे अब कुबेद के एक दिनार हमारे इंडिया करेंसी में कितना होता है ये भी बताएंगे एतिमाल लिजे दोस्तो हम किसी भी काम में जाते हैं वहां चलता है दोस्तो दिनार कुबेद एक ऐसा सीटी है जहां पर दिनार चलता है वहां की दोस्तो बात कर लिया जाए कौन सा काम में किसी भी काम में जाएंगे दोस्तो जैसे हमारी मिस्ट्री का रिटर लग रहता है लेवर का रेट अलग रहता है और इंजिनियर का रेट अलग रहता है उसे परकार कुबेद में दोस्तों हट टिग्रियां की अलग-अलग रिकार्ड के साथ अलग-अलग अनखा भी रहता है पहले दोस्तों हम जानले कुबेद के एक दिनार हमारे इंडिया करेंसी में कितना ह होता है अगर सोचे मेरे दोस्त एक रुपया दिनार एक दिनार की कीमत हमारे इंडिया में 227 दिनार होती है ठीक है दोस्तों एदी आप किसी भी एंगल के डिग्री के काम सिखे हैं किसी बढ़िया एजेंट से मिलिए वह हर परकार की जॉप है दोस्तों जॉप हर परकार की है आप सलेरी हर में अच्छा खासा कमा सकते हैं आप किसी एजेंट से मिलिए कुछ पैसा आप से लेगा सही एजेंट रहेगा सही जगें जाएंगे तो अच्छा खासा इंकम और पैसा कमाएंगे आजका दोस्तों तो आ कि रहते हैं कुवेद में उनकी सर्विस बहुत असानी तरह के से लगती है कि यह आप भी दोस्तों गेजुरेट है तो कुवेद में अच्छा खासा पैसा के साथ साथ महौन भी रह सकते हैं तो दोस्तों कुवेद से संबंदित और कोई जानकारिया आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में यह कमेंट दीजिए अन्ड कंट्री के बारे में मैं तो बताते ही रहता हूं वो सकता है किसी कंट्री के बारे में आपके नौलेज़े हो सकें तो दोस्तों आज के लिए इतना है फिर करेंगे आम अन्ड बारे में कुछ अन्ड चीजे लेकर धन्युक्त